अगर आप credit card to bank transfer करने की सोच रहेते ना तो आप एक सही वीडियो पर click करो इस वीडियो को आप last पक दिखेगा आज आपको में एक तरीका शेर करने वालों जिससे आप credit card का पैसा अपने bank account में transfer कर सकते हो एक दम 101% working trick है किसी भी bank का कोई भी credit card अगर आपके पास available है ना चाहे वो आपके पास यहाँ पर SBI का card हो चाहे यहाँ पर जो है आपके पास Amazon Pay का ICIC का credit card हो या किसी और bank का credit card हो चाहे वो IDFC First Bank का credit card हो किसी भी तरह का कोई भी credit card है उससे आप इस पैसे को bank में transfer कर सकते हैं तो बिना किसी दिखेगी के यहाँ पर शुरुआत करते हैं मैं यहाँ परसनली यूज करने वाला हूँ one card का credit card because यहाँ पर जो credit card यूज करना थोड़ा आसान हो जाता है one card का इसलिए मैं one card को यहाँ पर यूज करने वाला हूँ अब account बनाने के बाद आपको क्या process करना है वो मैं आपको यहाँ पर समझा देता हूँ सबसे पहले यहाँ पर आपको जाना है फास्ट्रेक वाले option पर ठीक है आपके पस पेटियम का फास्ट्रेक यहाँ पर होना चीए इस ट्रिक के लिए और भी बहुत सारे ट्रिक है लेक इससे में मैं यह वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ मैंने 250 रुपए का transaction आपके सामने live करके दिखाने वाला हूँ तो 250 रुपए या मतलब maximum जो है 10,000 रुपए की पेटियम के जो फास्ट्रेक उसकी लिमिट होती है तो आप 10,000 से उपर का transaction मत करना मैं यहाँ पेवल आपक अच्छी तरीके से आप चेक कर लिजिए आपको कहीं पर भी जो है वो credit card का option यह नहीं मिलेगा अब आप बोलेगे के भईया आपने तो credit card to bank transfer बोला था वीडियो को skip कर देंगे तो आप मिस कर देंगे अब यहाँ पर मैं debit card वाले बटन पर क्लिक करता हूं यहाँ पर आपक जो है अपना किसी भी debit card है मेरे पास यहाँ पर यह AU का debit card है इसके detail डालूँगा बट यहाँ पर मैं one card से इसे replace करूँगा किस तरीके से करूँगा वो आपको देखना बहुत ही ज्यादा important है तो किसी भी bank का debit card आपके पास है ना उसके detail डाल देजिए सबसे पहले जैसे मैं अपना एक debit card है उसका number मैं यहाँ पर फिल कर देता हूँ कुछ चीज़े आपको blur देखेगी due to security reasons simply मैंने उसका जो number है वो यहाँ पर डाला और number डालने के बाद यहाँ पर देखो सबसे पहला काम उपर आपको number फिल कर देना है अब यहाँ पर जहाँ पर expiry rate बूला जाता ह हूँ ठीक है अब आप बोलेंगे कि यह खाली expiry और cvv डालने से क्या हमारा credit card का पैसा निकल जाएगा तो यह one card का credit card है आपको सामने live यहाँ पर proof दिखाने वाला हूँ अब आपको क्या करना है यहाँ पर सबसे ज़्यादा important बात आती है जो समझने की ज़रूत है आपको वीडियो को इसके मत करना इस वीडियो को लाइक कर देना इस वीडियो पर लाइक है में रखता हूँ 500 लाइक का बहुत बड़ा लाइक है मैं आप लोग जरूर से complete कर दीजेगा अब आपको क्या करना है वो समझने वाली चीज है यहाँ पर बहुत important सबसे पहले last का डिजि आपका था वो second डिजिट आपको डाल देना है जो third डिजिट था आपके credit card का एक एक डिजिट हटाते जाना है और एक एक डिजिट को डालते जाना है तो मैं यहाँ पर जो अपना credit card का जो third डिजिट था वो मैंने यहाँ पर enter कर दिया credit card का जो मेरा fourth डिजिट था वो मैंने एक हटाया और मैंने credit card का अभी की situation पे मेरे starting के जो 12 character है वो तो मेरे debit card के हैं last मेरे character बचे हैं वो credit card के हैं इसी तरीके से ये 4 भी मैं हटा लूँगा ये 4 भी हटा लूँगा debit card के जो last के हैं अभी तक मैंने 4 हटा लिए आप मैं पांचवे नमबर वाले पे हटाया और पांचवे नमबर पे जो मेरे digit है वो मैंने पांचवे नमबर पे लगा दिया इसी तरीके से मैं सारे फटाफट से लगा लेता हूँ आप देखो यहां पे आपको कुछी जब blur देख रही होंगी ब्लर में भी आप कुछी जब पहचान सकते हैं मैंने अपने क्रेडिट कार्ड के डिटेल यहां पे डाल दी और आपके सामने मेरे पास यहां पे नोटिफिकेशन आएगा वन कार्ड की तरफ से यह नोटिफिकेशन आने वाला चुका है नोटिफिकेशन मेरे पास यहां पे आ चुका है आप लोग सामने माँ आपको वन कार्ड की एप्लिकेशन मे 어प रहे जहांly मैंने दो बार ट्रांजेक्शन किया और दोनों बार मेरा ट्रांजेक्शन यहां na better just साथ में आपके अप्लिकेशन में जो reward मिलता है जो भी credit card पर reward मिलता है वो भी मिलेगा मेरको यहां पर देख सकते हैं पूरा 1% का जो भी reward है वो भी मेरको यहां पर देखने को मिलेगा और साथ में आपका credit card to bank transfer यहां पर हो चुका है वीडियो को आप लोग लाइक कर चैनल बनाया हो तो सब्सक्राइब कर लिजेगा अ